Hey guys, welcome back to my channel Shine with Nikhil में। तो आज हम लोग के समक्ष एक टॉपिक है मध्यकालीन इतिहास लेखन किनके द्वारा, तो इंडो-पर्शियन के द्वारा, जो MHI9 का आपका सिलेबस है IGNOU का, ठीक है। तो अब हम लोग देखेंगे कैसे इस टॉपिक में आपका इंडो-पर्शियन जो लेखक थे और मध्यकालीन में कैसे उन लोगों ने अपना इतिहास लेखन किया था, उनके बारे में हम विस्तृत रूप में पूरा देखेंगे, ठीक है। तो आइए इसे जानते हैं। तो सबसे पहले इसका परिचय देखते हैं। भारतीय इतिहास में मोहम्मद गोरी की विजय एक महत्वपूर्ण घटना थी, ठीक है, जो कि मध्यकालीन भारत का स्टार्टिंग करते हैं। इस घटना के महत्वपूर्ण होने की वजह यह थी कि इसमें पश्चात पश्चात बारहवीं शताब्दी के में उत्तर भारत में मुस्लिम शासन की स्थापना हो गई थी। तो बारहवीं शताब्दी आपका जो ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी आती है, उसमें आपका मुस्लिम शासकों की इसमें पूरा तरीका से शासन करने की आपका स्थापना हो जाती है। और उन लोगों के द्वारा क्या हुआ था कि विदेशी आक्रमणकारियों ने अपने साथ बहुत सारे लेखकों को भी लाया था, जिन लोगों ने अपना इतिहास अपने ही भाषा में और अपने ही मुताबिक लिखा था। और राजाओं के द्वारा उन लोगों को आदेश दिया जाता था कि आप ऐसे लिखो, क्योंकि वो लोग कोई कोई राजकीय भी होते थे और कोई कोई स्वतंत्र लेखक भी होते थे, तो उन लोग के द्वारा इतिहास लेखन किया गया मध्यकालीन का, ठीक है। तो मुस्लिम लेखन के प्रति पहले ही जागरूकता थी। सल्तनत युग में इतिहासकारों ने ऐतिहासिक ग्रंथों के के लेखन में गहरी रुचि दिखाई थी। यही कारण था कि इस समय अरबी और फारसी भाषा में प्रचुर मात्रा में इतिहास लेखन किया गया, ठीक है। सल्तनत सल्तनत काल में इतिहासकारों को राजदरबार में संरक्षण प्राप्त होता था और कई लेखक सरकारी पदों पर, जैसा कि मैंने बताया कि बहुत से सारे सरकारी पद पे भी रहते थे और बहुत सारे आपका स्वतंत्र लेखक भी थे, ठीक है। फिर अरबों की सिंध विजय का वर्णन मोहम्मद अली कूफी की कृति, जो मोहम्मद अली कूफी हैं, उनका जो चचनामा है, उनमें आपको सिंध विजय का वर्णन मिलेगा। तो इस समय मोहम्मद मशूम मासूम ने तारीख ए सिंध नामक कृति की भी रचना की थी, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट बुक्स है और इनके राइटर है, इन्हें आप जरूर याद कर लें, क्योंकि आपका हिस्टोग्राफी का ये चैप्टर हो जाता है और ये आप लोगों के IGNOU का जो इकाई टेन का सिलेबस है उसमें आप लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट इसका है, ठीक है। इसमें भी सिंध विजय का वर्णन है। तो सिंध विजय के लिए दो दो बुक हैं और दो दो राइटर हो गए। महमूद गजनवी और मोहम्मद गोरी के समय का इतिहास हमें जैनुल Akbar, ठीक है, जैनुल Akbar है, उनके से मिलता है। और अबू सईद द्वारा रचित और अबुल फजल बैहकी कृति तारीख ए बैहकी, जो ये अबुल फजल बैहकी, उनका रिटर्न कौन सा बुक था, तारीख ए बैहकी, ठीक है। हमीद उल्लाह और मुस्तफ़ी काजवानी कृति में भी है आपका ये बुक, ये राइटर है, उनका बुक का नाम है हबीब उस सियार। इनका मैंने आपको नाम यहाँ पे लिख दिया और सिंगल इन्वर्टेड कोमा पे रख दिया है बुक का नाम, ठीक है। वो अच्छे से आप एक बार देख लीजिए और आपको बहुत ही अच्छे से इसका जानकारी मिल जाएगा। और थोड़ा सा ये अटपटा लगेगा क्योंकि ये बुक्स है और उनके राइटर्स है, तो आप लोगों को थोड़ा इसे गौर से देखना ही पड़ेगा, ठीक है। और चौदहवीं शताब्दी में इतिहास लेखकों के में अमीर खुसरो, जो कि चौदहवीं शताब्दी आते आते कुछ कुछ इतिहासकार तो थे बहुत ही ज़्यादा फेमस हो चुके थे, उसमें आपका आ जाते हैं अमीर खुसरो, जियाउद्दीन बर्नी, इब्न बतूता आदि प्रमुख हैं।
जिसमें तुगलक वंश और अलाउद्दीन खिलजी, बलबन आदि के विषय में वर्णन किया है। तो कुछ इतिहास का इतिहासकारों के बारे में हम लोग विस्तृत रूप से देखेंगे कि उनकी कृतियों में कौन सी कौन सी शासकों के बारे में हमें जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। ठीक है, अब आ जाते हैं सबसे मेन और हम लोग का इसमें जो आपको क्वेश्चन पूछेगा कि कौन से चौदहवीं शताब्दी के या फिर बारहवीं शताब्दी के कौन से इंडो-पर्शियन लेखक हुए, उनके बारे में आप एक विस्तृत रूप में दें, तो इस टाइप से क्वेश्चन पूछ सकता है। तो आइए हम लोग सबसे पहले इसका देख लेते हैं लेखक या फिर इतिहासकार इतिहासकार। ठीक है, पहला है हमारे मोहम्मद बिन मशहूर। ठीक है, तो मोहम्मद बिन मशहूर जो थे वो इतिहासकार आपका पथ प्रदर्शन कहा जाता है। इतिहास जो लिखने का पथ प्रदर्शन किया था बारहवीं शताब्दी में उनका माना जाता है। उसे फ़क ई मुदाबिर के नाम से भी जाना जाता था और वह लाहौर में रहते थे। उनसे राजरा ई असंबाब असाब और नामक ग्रंथ की रचना की, ठीक है, जिसमें पैगंबर के बारे में और उनके वंशावली, पैगंबर के वंशावली के बारे में इनकी जानकारी देते हैं ये अपने बुक में। और मोहम्मद बिन मशहूर ने अपनी मुकदमीमा मुक, मुकदीमा नामक कृति में कुतुबुद्दीन ऐबक की हिंदू राजाओं के प्रति नीति तथा कुतुबुद्दीन के सत्तासीन होने के पूर्व की घटनाओं के बारे में बड़ा रोचक ढंग से प्रस्तुत किया है अपने बुक में। तो ये हो गए। फिर देख लीजिए सेकंड नंबर में हसन निजामी, ठीक है, तो हसन जी निजामी ने ताजुल मा, मा, माआसिर में मोहम्मद गौरी और कुतुबुद्दीन ऐबक की उपलब्धियों का संकलन किया है। तो बुक का नाम है ताजुल महासिर, ठीक है। यह लेखक शासकीय संरक्षण पाने की लालसा में में किया था ये लोग कि ये गवर्नमेंटल होना चाहते थे, इसीलिए इन लोगों ने ज़्यादा तारीफ करके लिख दिया था, ठीक है। हसन निजामी ने अपनी रचना में तराइन में के प्रथम युद्ध का जिक्र नहीं किया है, जिससे पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को पराजित किया था, ठीक है। इसके बाद one one thousand one hundred ninety two ईस्वी में one thousand ninety one hundred ninety six ईस्वी तक का वो लोगों ने वर्णन किया, ग्यारह सौ बानवे से ग्यारह सौ छियानवे तक का उन्होंने अपनी सभी घटनाओं का जिक्र किया, क्योंकि जो अपने राजा को हारा हारा हुआ तो बुक में लिखेगा नहीं, इसी की वजह से उसके बाद के बारे में वो अपने जानकारी प्रदान करते हैं, ठीक है। फिर तीसरा है मिन्हाज ए सिराज जुजानी, इनके द्वारा ये भी एक मुस्लिम लेखक थे जो कि न्यायवादी और व्यावसायिक प्रशिक्षण में प्रभावित थे, ठीक है। बारह सौ सत्ताईस में भारत आया था और नसीरुद्दीन कुबाचा की राजधानी कच्छ में मुखिया पद पर नियुक्त हुआ, ठीक है। कुबाचा की सत्ता नष्ट हो जाने के वह इल्तुतमिश के दरबार में ठहरा और इस समय सिंध और मुल्तान के क्षेत्रों में Delhi_sultanate में मिला दिया गए थे। तो ठीक है, मिन्हाज ने अपने लेखन में यह प्रमाणित प्रमाणिक सूचना देने का प्रयत्न किया है कि मंगोलों ने किस प्रकार मुसलमानों पर विजय प्राप्त की और उनके बाद मुस्लिम नगरों और शहरों को ध्वस्त कर दिया। तो मिन्हाज ने अपने बुक में आपका मंगोलों के बारे में जानकारी दी है, ठीक है। और उनके बीसवीं से इक्कीसवीं खंड में कुतुबुद्दीन ऐबक से लेकर महमूद शाह के बारे में जानकारी देते हैं वो, और उनकी घटनाओं के बारे में अच्छे से जानकारी देते हैं। थोड़ा सा मेरा गला खराब है इसलिए थोड़ा मैं हिटक रहा हूँ और थोड़ा सा माफ़ करिएगा मुझे, ठीक है। चौथा, अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने मध्यकालीन इतिहास के लेखन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उनका जन्म बारह सौ बावन ईस्वी में उत्तर प्रदेश के एटा में जिले में हुआ था। पिता का नाम था अमीर सुफेद्दीन मोहम्मद, ठीक है। और इल्तुतमिश के शासनकाल में ये उच्च पद पर थे, ठीक है। उनके पिता जो थे इल्तुतमिश के शासनकाल में बहुत ही उच्च पद पे थे और उनकी माँ तुर्क वंश की थी और बलबन के दरबार में एक उच्च अधिकारिणी की पुत्री थी, ठीक है। बलबन से लेकर अलाउद्दीन खिलजी के शासन तक अमीर खुसरो राज दरबार में अनेक पदों पर कार्यरत थे और उन्हीं के दरबार में वे अपने आ, मतलब जो भी बुक्स वगैरह राइट करते थे, ठीक है। उनके शासनकाल में ही खुसरो ने नूहे सिपेहर नामक एक काव्य की रचना की थी, ठीक है। तुगलकनामा अमीर खुसरो के द्वारा लिखित अंतिम ऐतिहासिक काव्य थी। तुगलकनामा जो आपका तुगलक वंश के शासक के बारे में उनके पूरा जानकारी दिए थे, तो उन्हीं का था, अमीर खुसरो के द्वारा लिखा गया था और ये इनकी अंतिम कृति थी। फिर गयासुद्दीन तुगलक द्वारा खुसरो को खुसरो खां के वध का वर्णन मिलता है, ठीक है। पांचवा में आ जाइए जियाउद्दीन बर्नी। जियाउद्दीन बर्नी का मध्यकालीन इतिहास लेखन महत्वपूर्ण स्थान देता है। उसके पिता का नाम अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में उच्च पद पर थे। फिर बर्नी उच्च कोटि के शिक्षा प्राप्त किया हुए थे और उसे हदीस का गहरा ज्ञान था, हदीस का उनके बहुत ही अच्छा ज्ञान था, ठीक है। बर्नी ने दो ग्रंथों की रचना की थी, वो दो ग्रंथ हैं तारीख फिरोज शाही, ठीक है, जो कि तेरह सौ सत्तानवे पूरा किया था, और दूसरा था फिरोज शाह तुगलक को समर्पित किया, और बलबन से लेकर फिरोज शाह तुगलक के इसमें जानकारी प्राप्त करती है। और दूसरी कृति थी इनके फतवा ए जहांगीर, उन्होंने अच्छे राजा के जरूरी गुणों की चर्चा की थी, उसमें प्रशासन और सिद्धांतों के बारे में उन्होंने अच्छे से विस्तृत वर्णन किया था। फिर इब्न बतूता, इन इब्न बतूता का मूल नाम था शमसुद्दीन था और विश्व में अनेक देशों का वो भ्रमण किया था और तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में वो भारत आया। इसके बाद वह मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में दिल्ली में काजी पद पर नियुक्त हुआ था और कुछ वर्षों के बाद वह मोहम्मद तुगलक के पास के रहने के बाद वह तेरह सौ बयालीस ईस्वी में चीन भेज दिया गया और चीन से वापस कब आया था, थर्टीन हंड्रेड फोर्टी नाइन ईस्वी में वो भारत में लौट आया था, मतलब स्वदेश लौट आया। और इब्न बतूता चौदहवीं शताब्दी का महत्वपूर्ण यात्री था। ओके, उसके बाद उन्होंने अपने यात्रा में बहुत से विवरण अपनी किताबों में लिखा, जो कि था उल रुहेला, इनकी महत्वपूर्ण कृति थी। उल रुहेला किसकी थी, इब्न बतूता की थी, ठीक है। फिर सातवां चाहिए जहीरुद्दीन बाबर। अब जहीरुद्दीन बाबर भारत का मुगल वंश का संस्थापक था। जहीरुद्दीन बाबर भी अपने आप में एक बहुत ही बड़ा लेखक था और वह एक बाबर जो आपका था, जो बाबर जो आपका था मुगल वंश का संस्थापक था, ठीक है। और पंद्रह सौ छब्बीस में लोदी के इब्राहिम लोदी को उसने हरा दिया था और उसने अपने Delhi_sultanate का अंत किया और मुगल अपना मुगल सल्तनत का स्थापना किया था, ठीक है। उसने द्वारा लिखा गया तुझे के बाबरी, अब उसकी बाबरनामा तुर्की में लिखी गई थी, ठीक है। इस कृति में उसने मध्य एशिया में तैमूर के शासन भारत में के जन्म, जीवन और भारतीय संस्कृति के विषय में विवरण किया है। बाबरनामा बाबर के काल का मौखिक स्रोत है, ठीक है। बाबरनामा को फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया था? तो फाइंदा खान ने किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। तो इसे जरूर से आप स्टार मार्क करके अपने नोटबुक में लिख लें, ठीक है। और ये कोई भी एग्जाम में आप लिखेंगे तो बहुत ही आपको हेल्पफुल होगा। और दूसरा अनुवाद था अब्दुल रहीम खान खा के द्वारा इनका दूसरा अनुवाद किया गया था इसी भाषा में। और बाबरनामा अंग्रेजी में किसने अनुवाद किया था? तो किंग लैंडन ने किया था और अरिस्कन बेवरिज ने किया था, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कुछ अब देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य क्या रहे थे, ठीक है। Akbar के काल में इतिहास लेखन में महत्वपूर्ण बदलाव आया था। Akbar सत्रहवीं शताब्दी के पूर्ण होने के इतिहासकारों के सामने इसके लेखन का प्रस्ताव रखा और उसने कुछ Akbar ने क्या कहा था कि एक शुरू से हिस्ट्री को पूरा आपका सिंक्रोनाइजेशन में लिखना है। तो उसने सबसे पहले पैगंबर से लेकर Akbar तक के समय का इतिहास लिखने को कहा था और इसमें एक हज़ार साल तक का वर्णन था और, और उसका नाम था, उस बुक का नाम तो रखा गया था तारीख ए इल्फी। तो क्या हुआ, Akbar के शासनकाल में इसकी जानकारी तारीख ए अल्फी और अबुल फजल का अकबरनामा प्रसिद्ध है। Akbar ने सात विद्वानों को इसके लिए गठन किया था तारीख तारीख इल्फी को लिखने के लिए, ठीक है। मगर ये क्या हुआ, ये पंद्रह सौ पचासी में ये कार्य पूर्ण हो गया, मगर ये आपका Akbar पूरा उससे असंतुष्ट रहा था। फिर बाद में क्या हुआ, Akbar ने अबू फजल जो अपने बहुत ही अच्छा उसका लेखक था उसे नियुक्त किया और बोला कि बाबर तक का इतिहास तुम आ, पूरा लिखोगे। और उसने इसमें लिए अबू फजल की सहायता के लिए दस लोग को नियुक्त किया गया। पहले सात थे, इसमें अब दस आ गए और इसमें सात सालों में इन लोगों ने पूर्ण किया और इसका नाम रखा था आइन ए अकबरी, ठीक है। सॉरी, आइन अकबरी इसका नाम नहीं रखा था, इसका कुछ और नाम था। और Akbar का आर्थिक और राजस्व की जानकारी के लिए वर्णन मिलता है आइन अकबरी से। कोई भी क्वेश्चन आएगा कि Akbar का आर्थिक वर्णन और राजस्व की जानकारी किससे मिलती है, तो आइन अकबरी से मिलती है। और आइन अकबरी और अकबरनामा महत्वपूर्ण इसकी कृति रह चुकी है। फिर निजामुद्दीन अहमद द्वारा रचित, निजामुद्दीन अहमद द्वारा रचित तबकात ए अकबरी उस समय की प्रमाणिक रचना मानी जाती है। तो तबकात अकबरी कौन लिखा था? निजामुद्दीन अहमद। ये सब बुक का नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा क्योंकि हिस्टोग्राफी में ये पूछते हैं। फिर जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुक जहांगीरी लिखी थी और जिसमें जहांगीर के शासनकाल की विस्तृत जानकारी मिलती थी। तो आपका दोस्तों यही था इंडो-पर्शियन लेखकों के बारे में पूरी जानकारी और मैंने इसको आप लोग विस्तृत रूप में दे दिया है, महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ दिया हुआ है और आप इसका बुक का नाम जरूर मेंशन करिएगा, कोई भी एग्जामिनर ये देख के बहुत ही खुश हो जाएगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को जरूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें अगर आपको हेल्पफुल लगता है तो। So thank you.